नमस्कार, स्वागत है, आप देख रहे हैं AjayaBharat, मैं हूं तनुप्रिया। police की कार्यशैली पर तो अक्सर सवाल उठते हैं। police की कार्यशैली और उनकी दबंगई को लेकर के भी जो खबरें हमेशा सुर्खियों में रहती है, लेकिन अब जो मैं आपको खबर बताने वाली हूं वो सुकून देने वाली है। police की जहां तत्परता से चार बच्चों की जान बच गई, कह सकते हैं जिस तरीके से चार नाबालिग लड़के भारत और नेपाल बॉर्डर पर मिले, उन्हें police की तत्परता से उनके परिवार वालों तक पहुंचा दिया गया। खबर मधुबनी के मधुबनी जिले के जयनगर की है, जहां पर चार नाबालिग लड़कों को police ने उनके परिवारों से मिलाया और भारत नेपाल सीमावर्ती क्षेत्र पर कल देर रात चार नाबालिग लड़कों को police ने देखा था, जहां पर पूछताछ के दौरान ये जानकारी मिली कि चारों जो लड़के हैं वो दिल्ली भाग रहे थे, जहां पर police की पूछताछ में ये जानकारी निकली। हालांकि RPF के जवान ने उनसे पूछताछ की, जिसके बाद ये खुलासा हुआ। चारों बच्चे मधुबनी के ही हैं, मधुबनी के जयनगर के रहने वाले हैं। और जब उनसे police ने पूछताछ की, हालांकि police की तत्परता से कहे कि चार बच्चों की जान चल, बच गई और RPF बैरक में उन्हें बुलाया गया, चार बच्चों को बैठाया गया, उनसे बातचीत की गई। बातचीत में ये पता चला कि ये चारों बच्चे दिल्ली भागने की फिराक में थे। जिसके बाद बातचीत के दौरान उनके परिवार वालों के, उनके माता-पिता का नंबर लिया गया और जानकारी मिलने के बाद police ने जो परिवार वाले हैं उनको तमाम बच्चों को सुपुर्द कर दिया। हालांकि सुपुर्द करने के बाद जो घर वाले थे उन्हें सुकून मिला और उन्होंने दिल से जो RPF के जवान थे उन्हें धन्यवाद दिया। और कह सकते हैं कि police की यहाँ पर अच्छी पहल रही, जहाँ पर चार बच्चे जो गुमराह हो सकते थे और दूर दराज मतलब राजधानी दिल्ली में जाकर कुछ काम कर या फिर कोई और रास्ते पर भटक जाते, उसके पहले ही police की तत्परता कहें या फिर RPF जवानों की जो तत्परता यहाँ पर देखने को मिली, जिससे चारों बच्चे भटकने से बच गए। हालांकि उसके बाद चारों बच्चों को उनके माता-पिता को सुपुर्द कर दिया गया। माता-पिता ने जो RPF के जवान थे उसको दिल से धन्यवाद भी दिया। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए AjayaBharat. और ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर Like करें और हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें।